विडियो की शुरू करता है निफ्टी कर ने कहां पर काम काच कर सकता है और एक बार यार आज की कैंडल भी देखलो कितनी प्यारी केंडल बनी है मतलब लेटरली आज जिसके दिमाग में भी अगर गलती से भी कॉल बाय करने का ध्यान भी आया होगा ना तो मार्केट इतने गंदे तरीके साथ उसका ध्यान यह भार निकाला है मतलब मार्केट आपको कहीं भी नी छोड़ा है अगर आप सो रुपे भी आज कोई कॉल बाय करेंगे ना तो आप देखों आज उसका एंड वागा रहा होगा रहां दस रुपे के आसपास यह फर पांच रुपे पर तो मार्केट ने आज बहुत गंदे तरीके से दोहया ब कोई ने कहीं 30% मूव रिमेइनिंग होता है उस कैंडल के बाद यहां पर ध्यान देने वाले क्या है कि अभी मार्केट अरूंड जिस लेवल पर हमारा कड़ा है यह अभी यह काफी अच्छे सपोर्ट की तरह है हमें मार्केट में काम करता वाद दिख रहा है इफ दिस ब्र मार्केट की क्लोजिंग होई है 1050 क्या सपास तो बेसिकली यहां पर हमारा 60-65 पॉइंट यह जो यहां पर थोड़े बाइस आये थे उन्होंने उपर लेके कर रहा है इसको हलका सा क्लोज तो वह बेसिकली इसी वज़े से क्योंकि कहीँ नहीं हमारा जो हुआ पर यहां पर उपर जाते वे आज दिखिया अब देखना है कि कल कहां पर यह काम काज कर सकता है और कल तो निफ्टी की एक स्पाइडी भी है तो वहां पर एक चीज बता दूँ आपको दो चीज़े जो काफी पॉसिबिल्टीज है होने की तो वह क्या हो सकती है फ्रेंड्स आप देखो अगर कहीं न कहीं तो आज बेसिकली जितना हमारी यह इंदम बनी ह सूपर कैंडल बनी है वो भी बेर शूपर कैंडल ठीक है तो इतनी जादा बैसिकली सेलिंग आई है यहां पर और दूसरी चीज अगर आप आज का प्रीमियम देखो मतलब जितने भी पूट के स्टाइक से तो वहां पर आट गुना नौ गुना आज पैसा बना है ठीक है अ पहली चीज ठीक है और दूसरी चीज अभी सोचने वाली क्या है कि मार्केट अब खड़ा कहां पर आप यह देखें तो मार्केट खड़ा है एक सपोर्ट लेवल पर और जो की कैसा लेवल है बहुत स्टॉंग सपोर्ट का काम करेगा यह कल के दिन इफ दिस प्रेक तो यहांपे होगा क्या क्योंकि जिस तरीके से आज की कैंडल बनी है तो आपको वापइस से एक लिस्त कुछ नहीं को आपको यहां तक के टागेट इधर तक के टागेट इधर कहीं तक के ही तंग आप आने वाले कुछ दिन और यह हमारा हो गया support तो 21,300 और 21,000 के बीच में market क्या कर सकता है basically यहाँ पर sideways होने का try कर सकता है तो यह चीज़ आपको ध्यान में रखनी है ठीक है around 100-800 point में market क्या कर रहेगा कल फिर movement देने पर लग जागा but if कल अगर यह वाला support हमारा break हो गया गलती जमी यह आप support mark करके चले ना gap up हुआ था यहाँ पर काफी बड़ा तो उस वज़े से यहाँ पर around कुछ नी हमारा यह around 60 से लेकर 100 point तक का यह क्या बनावा है यह support level बनावा है तो यह support level अगर break हुआ तो हमें क्या हो सकता है major fall nifty में आते वह दिख सकता है और nifty हम कहीं ना कहीं फिर वापस expect कर सकते हैं कि at least nifty 2600 के आसपास तक के next target दे बतला आप देखो कि जितना यह ऊपर के लाप की rally आई थी वो एकदम से एकदम शाफ वाल यहाँ पे होने को दिख सकता है possibilities नहीं होते हैं वैसे कभी भी इतना कि कि एकदम से इतनी अच्छी rally आई है विगदम से शाफवाल में convert हो जाए ऐसा जनरल ही नहीं होता है बट जिस तरीकी के आज के candle बनी है और अगर ऐसा ही रह जाए कुछ टाइंवार और इस support level को भी break कर जाए nifty तो definitely हमें क्या हो सकता है बड़ा downfall देखने को मिल सकता है बट अगर हम बात करें कल की फ्रेंट्स तो कल के लिए बीए बार देख लेता है तो कल के लिए फ्रेंट्स हम क्या करेंगे कि पहली चीज sideways होने के देखो chances तो है boss ठीक है कि market के अगर जाए sideways रह जाए तो एक बार पंद्रमेट के डाइम फ्रिम पर देखते हैं जड़ा क्या निफ्टी के levels निकल के आ रहे है आज आज आप देखो मैंने आपको कहीं नहीं कहा था कि at least जब आपका ये ब्रेक हो मतलब अगर आपका कॉल साइट के लिए आपको सोचना क्यों नहीं है उसके भी आपको बता देता हूं कि कहीं है कि आज जो इतना अच्छा हमारा फॉल आया तो market इतने इसली अप मूफ तो कोई देगा नी ठीक है और यह जो आप यहाँ पर बेसिकली गैप देख रहे हो यह गैप क्या करेगा आपके रिष्टेंस का काम करेंगा ऊपर क्या कर सकते हो बतला वॉपर के जितने भी आ रहे हैं आप इनको इनको इन अल्ला इंट वॉइड मान के भी चल सकते हो क्योंकि वापिस इतना बड़ा रिवर्सल आने का तो कोई चांसे है नहीं ठीक है बट करना है कि हमें तो पू कि अधिए थाउजनट के नीच आप कही नहीं का वहां पर देख सकते हैं पुट में एक चीज़ में आपको और बता दू कि आप बेसिकली वहां पर करने कि आप छोटे-चोटे स्कैल प्लान करेंगे ठीक है तो कि इतनी बड़ी रैली आगई कि वापिस से कोई बड़ा तो आप करेंगे कि अगर 12,000 के मार्केट नीच निच निकलता है तो आप 20,950 का अपना पहला टागेट रख सिकते हैं इफ वह भी ब्रेक होता है तो बहां से आप फुर्द क्या सकता है वहां से कुछ ही आप अरूंड 50 तो 60 पॉंट और एड कर सकते हैं हम फिर कर तो कुछ भी सकता है इतना बड़ा फॉल तो नहीं करना चाहिए तो आप किया है मार्केट ने फॉल तो आप क्या कर सकते हो कि अगर कॉल के बारे में सोचो भी तो अट लीस्ट जब तक 1250 के उपर मार्केट ना निकले कोई भी कॉल के बारे में नहीं सोचेगा ठीक है औ यहां पर वन गो में बढ़ रहे थे प्रीमियम यह भी मैं आपको बता दूँ तो अगर कोई 100 रुपे का प्रीमियम था तो यहां से कुछ नहीं हो डैकली 250 तक गया वो भी एक सिंगल मुवमेंट में तो यह है फ्रेंस आज की वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगे ह झाल